नमस्कार दोस्तों, मैं अखिलेश स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल AKB media में एक बार फिर से। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्म स्ट्रीट डांसर और पंगा के दो दिनों के वर्ल्ड वाइड टोटल कलेक्शन के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे पिछले हफ्ते की रिलीज हुई सुपरस्टार Ajay Devgn के film Tanhaji the unsung warrior के अब तक के टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में। और आपको बताएंगे दोस्तों इन तीनों फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ की कमाई की और इसमें से कौन कौन सी फिल्म हिट रही और कौन सी हो चुकी है फ्लॉप। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें फिल्म पंगा के बारे में तो पंगा एक स्पोर्ट ड्रामा फिल्म है जिस फिल्म का डायरेक्शन किया है अश्विनी तिवारी अय्यर ने। फिल्म के लीडिंग स्टार कास्ट में है बॉलीवुड की क्वीन कंगना रानावत और उनके साथ में है पंजाबी सिंगर और एक्टर जस्सी गिल। साथ ही साथ फिल्म में है ऋचा चड्ढा। बात करें फिल्म के बजट की तो दोस्तों इस फिल्म का बजट था लगभग 30 करोड़ रुपए और इस फिल्म को इंडिया में 1450 स्क्रीन में रिलीज किया है। वही ओवरसीज मार्केट में फिल्म को मिली है 450 स्क्रीन, यानी कि ये फिल्म वर्ल्ड वाइड 1900 स्क्रीन पे रिलीज हुई थी। दोस्तों फिल्म से पहले दिन उम्मीद थी कि कम से कम फिल्म का कलेक्शन पहले दिन रहेगा 4 या 5 करोड़ का, लेकिन दोस्तों आपको बता दें स्ट्रीट डांसर और Tanhaji का कंपटीशन मिलने की वजह से फिल्म के पहले दिन के कलेक्शन काफ़ी कम रहे। जी हाँ दोस्तों आपको बता दें पंगा फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया से नेट कलेक्शन किया सिर्फ 2 करोड़ 70 लाख रुपए का, लेकिन दोस्तों अच्छे रिव्यूज के चलते फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में एक बड़ा ग्रोथ देखने को मिला। जी हाँ दोस्तों ये फिल्म दूसरे दिन इंडिया से नेट कलेक्शन कर चुकी है लगभग 4 करोड़ 50 लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों पंगा फिल्म का दो दिनों में इंडिया से नेट कलेक्शन हो चुका है 7 करोड़ 20 लाख रुपए। वही इंडिया का ग्रोस कलेक्शन 8 करोड़ 40 लाख रुपए। बात करें ओवरसीज कलेक्शन की तो दोस्तों फिल्म ने 450 स्क्रीन पे ओवरसीज मार्केट से टोटल ग्रोस कलेक्शन किया है 4 करोड़ रुपए का। इसी के साथ दोस्तों कंगना रानावत की फिल्म पंगा का दो दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन रहा लगभग 12 करोड़ 40 लाख रुपए। आपको बता दें दोस्तों फिल्म को अच्छे रिव्यूज मिले और ये फिल्म लोगों को पसंद आ रही, जिससे उम्मीद लगाई जा सकती है कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हो सकती है। तो चलिए अब बात करते हैं स्ट्रीट डांसर के बारे में।
मुकाला मुकाबला लैला ओ लैला।
तो दोस्तों dancing drama film street dancer, जिस फिल्म का डायरेक्शन किया है इंडिया के लेजेंडरी डायरेक्टर रेमो डिसूजा ने और फिल्म को प्रोड्यूस किया है भूषण कुमार यानी कि टी सीरीज ने। फिल्म के लीडिंग स्टार कास्ट में हमें देखने को मिल रहे हैं Varun Dhawan, श्रद्धा कपूर, प्रभु देवा और नोरा फतेही। आपको बता दें दोस्तों फिल्म का टोटल बजट लगभग 70 करोड़ रुपए का है। वही फिल्म ने रिलीज होने से पहले अपने डिजिटल, सैटेलाइट और म्यूजिक राइट बेचकर टोटल 50 करोड़ की रिकवरी भी कर ली थी। आपको बता दें दोस्तों ये फिल्म Varun Dhawan के करियर की अब तक की सबसे ज़्यादा स्क्रीन पर रिलीज होने वाली फिल्म है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म को इंडिया में लगभग 3700 स्क्रीन पर रिलीज किया है। वहीं ओवरसीज मार्केट में फिल्म को 680 स्क्रीन से ज़्यादा मिली, यानी कि ये फिल्म वर्ल्ड वाइड 4000 स्क्रीन से ज़्यादा पे रिलीज हुई थी। लेकिन दोस्तों फिल्म इतने ज़्यादा स्क्रीन पे रिलीज होकर भी पहले दिन कोई खास कमाई नहीं कर पाई। जी हाँ दोस्तों, पहले दिन की उम्मीद थी कि ये मूवी कम से कम 12 से 15 करोड़ की कमाई करेगी, लेकिन दोस्तों आपको बता दें स्ट्रीट डांसर को अच्छे रिव्यूज मिले, ज़्यादा स्क्रीन मिले, उसके बाद भी फिल्म के पहले दिन के कलेक्शन कम रहे। जी हाँ दोस्तों, फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया से नेट कलेक्शन किया सिर्फ 10 करोड़ 26 लाख रुपए का। लेकिन दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि फिल्म को अच्छे रिव्यूज मिले हैं, उसके चलते फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में एक बड़ा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें फिल्म दूसरे दिन लगभग 14 करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे स्ट्रीट डांसर का दो दिनों में इंडिया से नेट कलेक्शन हो चुका है 24 करोड़ 26 लाख रुपए। वही इंडिया का ग्रोस कलेक्शन 29 करोड़ रुपए। बात करें ओवरसीज कलेक्शन की तो दोस्तों स्ट्रीट डांसर फिल्म ने ओवरसीज मार्केट में अभी तक ग्रोस कलेक्शन किया है लगभग 8 करोड़ का। इसी के साथ दोस्तों Varun Dhawan की फिल्म स्ट्रीट डांसर का दो दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन रहा 37 करोड़ रुपए। आपको बता दूं दोस्तों फिल्म का बजट 70 करोड़ रुपए है, तो फिल्म को हिट होने के लिए कम से कम इंडिया नेट कलेक्शन करना होगा 90 करोड़ रुपए और सुपर हिट होने के लिए कमाना होंगे 150 करोड़। वही ब्लॉकबस्टर होने के लिए कमाई करना होगी 200 करोड़ की। तो आप देखते हैं दोस्तों Varun Dhawan की फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट होती है, सुपर हिट होती है या ब्लॉकबस्टर। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है street dancer film box office पर कितने करोड़ की कमाई करेगी, 100 करोड़, 150 करोड़ या 200 करोड़ रुपए? अपनी राय आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए अब बात करते हैं Ajay Devgn की film Tanhaji the unsung warrior के बारे में।
तू क्या मिटाएगा उस भगवे को जिसका ऐलान खुद आसमान करता है, दिन में दो बार, सूरज उगने से पहले और सूरज ढलने के बाद।
तो दोस्तों 10 जनवरी को रिलीज हुई film Tanhaji the unsung warrior, जिस फिल्म का अब तीसरा हफ्ता चल रहा है, लेकिन फिल्म तीसरे हफ्ते में भी करती जा रही है ताबड़तोड़ कमाई। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें यहाँ पे Tanhaji the unsung warrior film जिसका डायरेक्शन किया था मराठी डायरेक्टर ओम राउत ने और फिल्म के लीडिंग स्टार कास्ट में है बॉलीवुड के सिंघम Ajay Devgn, उनके साथ फिल्म में है saif ali khan और काजोल मैम। साथ ही साथ इस फिल्म में छत्रपति शिवाजी महाराज का किरदार प्ले किया है शरद केलकर ने। दोस्तों फिल्म का बजट था लगभग 110 करोड़ रुपए और इस फिल्म को इंडिया में हिंदी और मराठी दो भाषाओं में रिलीज किया था। साथ ही साथ फिल्म 3D version में भी रिलीज हुई थी।
दोस्तों आपको बता दें फिल्म को अपने पहले हफ्ते में इंडिया में रिलीज किया गया था लगभग 3800 स्क्रीन से भी ज़्यादा में। लेकिन दोस्तों दूसरा हफ्ता आते आते फिल्म की स्क्रीन थोड़ी कम हो चुकी थी और तीसरे हफ्ते में तो यहाँ पे स्ट्रीट डांसर और पंगा रिलीज हो गई। उसके बाद इस फिल्म की और भी स्क्रीन कम कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें Tanhaji the unsung warrior film अपने तीसरे हफ्ते में चल रही है लगभग 2000 स्क्रीन पे। और दोस्तों ये फिल्म 2000 स्क्रीन पे भी काफ़ी ताबड़तोड़ कमाई कर रही है और Varun Dhawan की फिल्म स्ट्रीट डांसर को कड़ी टक्कर दे रही है। जबकि दोस्तों स्ट्रीट डांसर के पास अभी ज़्यादा स्क्रीन है और Tanhaji के पास कम स्क्रीन है। साथ ही साथ Tanhaji की टिकट रेट कम हो चुकी है जबकि स्ट्रीट डांसर के टिकट रेट हाई है। उसके बाद भी दोस्तों यहाँ Tanhaji the unsung warrior तीसरे हफ्ते में काफ़ी धमाकेदार कलेक्शन कर रही है। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें फिल्म के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों आपको बता दें Tanhaji the unsung warrior film ने रिलीज होते ही अपने पहले दिन कमाए थे 15 करोड़ 10 लाख रुपए और फिल्म ने पहले हफ्ते में यानी शुरुआती 7 दिनों में इंडिया से नेट कलेक्शन कर लिया था 119 करोड़ का। वही दोस्तों बात करें दूसरे हफ्ते की तो फिल्म ने दूसरे हफ्ते में अपने आठवें दिन कमाए थे 10 करोड़ 6 लाख रुपए, नौवें दिन 16 करोड़ 36 लाख रुपए, 10वें दिन 22 करोड़ 12 लाख रुपए, 11वें दिन 8 करोड़ 17 लाख रुपए, वही 13वें दिन 7 करोड़ 9 लाख रुपए तो 14वें दिन 7 करोड़ 2 लाख रुपए। इसी के साथ फिल्म का दूसरे हफ्ते का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन था लगभग 78 करोड़ रुपए। इसी के साथ दोस्तों फिल्म ने शुरुआती 2 हफ्तों में टोटल इंडिया से नेट कलेक्शन कर लिया था 197 करोड़ 45 लाख रुपए। लेकिन दोस्तों बात करें तीसरे हफ्ते के कलेक्शन की तो फिल्म ने तीसरे हफ्ते में 15वें दिन कमाए थे 5 करोड़ 38 लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों फिल्म का शुरुआती 15 दिनों का टोटल इंडिया से नेट कलेक्शन हो चुका था 203 करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, Tanhaji the unsung warrior film सिर्फ 15 दिनों में ही 200 करोड़ से ज्यादा की कमाई इंडिया नेट मार्केट में कर चुकी थी। बात करें दोस्तों फिल्म के 16वें दिन के कलेक्शन की तो फिल्म को 16वें दिन उम्मीद से कहीं बड़ा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, ये फिल्म 16वें दिन काफ़ी स्ट्रॉन्ग जा रही है और फिल्म 16वें दिन इंडिया से नेट कलेक्शन कर चुकी है लगभग 10 करोड़ का। इसी के साथ दोस्तों Tanhaji the unsung warrior का अब तक का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन हो चुका है 213 करोड़ रुपए। वहीं इंडिया का ग्रोस कलेक्शन 250 करोड़ रुपए। बात करें ओवरसीज कमाई की तो दोस्तों इस फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से अभी तक कमाए हैं 30 करोड़ रुपए। इसी के साथ दोस्तों Tanhaji the unsung warrior film का जो world wide total gross collection होता है वो हो चुका है 280 करोड़ का। जी हाँ दोस्तों, फिल्म वर्ल्ड वाइड मार्केट में 280 करोड़ की कमाई कर चुकी है। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कल है संडे और कल फिर से इस फिल्म के कलेक्शन में एक बड़ा ग्रोथ देखने को मिलेगा और हो सकता है कि कल तक ये फिल्म वर्ल्ड वाइड मार्केट में 300 करोड़ का आंकड़ा पार कर जाएगी। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैं आपको पहले दिन से बताते जा रहा हूं कि Tanhaji the unsung warrior film 300 crore तक नहीं रुकेगी। फिल्म का जो फाइनल कलेक्शन है वो काफ़ी लंबा जाएगा। मेरी उम्मीद तो है कि फिल्म कम से कम वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 350 करोड़ से ज़्यादा और 400 करोड़ तक का कर सकती है। लेकिन दोस्तों देखते हैं आप यहाँ पे Tanhaji the unsung warrior film final collection क्या करती है। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है सुपरस्टार Ajay Devgn की film Tanhaji the unsung warrior का वर्ल्ड वाइड टोटल कलेक्शन कितना रहेगा, 350 करोड़ या 400 करोड़ रुपए? अपनी राय आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और Tanhaji the unsung warrior film के डेली box office collection देखने के लिए मेरे और आपके इस चैनल AKB media को सब्सक्राइब करना ना भूलें।